पर बहुत सारे डेट जल्स पढ़ जाते हैं या फिर इसकिन पर बहुत जादा टैनिंग पढ़ जाती है तो चाहां हमेशा खिची-खिची रहती है या फिर उमर से पहले चेहरे पर जुरियां पढ़ने लगती है तो गाइस यह वीडियो आप करें चैनल पर पहली बाहर है चलो को सब्सक्राइब करके विल आइकन को प्रेस कर दें इसे तरह की यूजफुल वीडियो देखते रहने के लिए और कोई भी कोई रहे तो प्रेश हमें कमेंट करके जरूर बताएं तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं इस इसकिन रिंग अन्हें प्रेंंंकर यूजफुल उसके प्रेंग स्किल्वी उस्किन को प्रेंग्राने में करता है विलाग चैनरी नाश्रेक भल मोल को ने सेटिक्रानेश को था इस धनुख्या गधिंग को लेघ्यों पावडर है उसके पातों घुदॉन हुदुल पौउदर प्ल पर्टी से भरपूर होता है चेरी की जूरियां ड्राइनेस को दूर करता है इसकुन को सॉप्ट बनाता है ग्लोइंग बनाता है इसकिन पर जल्दी एजिंग की प्रॉब्लम नहीं आने देता है नेक्स हम यहाँ पर ले रहे हैं कौफी पाउडर जो कि हमारी स्किन को लाइट अगर अगर आपकी स्किन ज्यादा ड्राइट है तो दो चैमअच एलो विरह sinners बाईने ऊपर जरूरा यहाँ फिर मार्केट वाला विरसे यह स्किन के ड्राइनस को दूर कर सौप्ट बनाता है डार्क स्पॉट्स पिंपल एकनी की जो भी दाग दब्बे रहते हैं उन्हें दूर करने में मदद करता है इसकिन को लाइटेंड ब्राइटन करता है ग्लोइंग बनाता है एक चमच सहेद हम यहां पर लेंगे स्प्रísसशन आ पानी डालकर हम इस फेसपक को त्यार कर लेंगे गैस तो आप चाहें तो रोज-वाटेरी वाहट की हלपसे भी इस पायग को तयार कर सकते हो यह फिर आप किछी जयाद़ रिए यह पर एक चमच मलाई भी आड़ कर सकते वहोढर सकते हो निशिका सब्सकी तो स पाना ख़ेस को पहले अच्छे से दूल लिजिए उसके बाद अपने फेस पर इसकी एक फिक लेयर लगा लिजिए इसे लगा कर कम से कम 20 मिन के लिए अपने फेस पर रखना है 20 मिनट बाद जब यह सेमी ड्राय हो जाता है तो अपने फेस को ताजे पानी से धूल देना है उसके बाद आप चाहें तो कोई मोचराइजल लगा सकते हो या फिर अपनी स्किन को ऐसे भी छोड़ सकते हो यह हमारी स्किन को बहुत जदा सॉफ्ट बनाता है अबसानी पर यह हैं यह हमारी स्किन को अंदर से सॉफ्ट बनाता है जिससे हमारे चेरे पर नहीं आने पाती साथ ही रिंकल को भी रिमूप करने में भी बहुत जादा मदद करता है बहुत ही helpful फेस पैक है गाई तो आप इसको जरूफ्ट राएए का में कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें चैनल सब्सक्राइब करें कोई भी कोई रिता हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं फिर मिलेंगे नेट वीडियो में थैंक्स अचिन टेक केर बाई